AYODHYA RAM MANDIR की उत्पत्ति का पता प्राचीन हिंदू महाकाव्य रामायण से लगाया जा सकता है। AYODHYA RAM MANDIR का निर्माण श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र द्वारा शुरू किया गया था, जो मंदिर के विकास और प्रबंधन के लिए गठित एक ट्रस्ट है।
जय श्री राम। आज हम लोग कार्यशाला पहुंच गए हैं, श्री राम जन्मभूमि MANDIR NIRMAAN कार्यशाला। ये विश्व हिंदू परिषद की तरफ से कार्यशाला निर्मित किया गया है। यहाँ पर श्री राम जन्मभूमि के पत्थर तराशे जा रहे हैं।
निर्माण में भगवानराम के जन्म स्थान पर एक भव्य और आध्यात्मिक रूप से उत्थानकारी संरचना बनाने के उद्देश्य से भक्तों और समर्थकों का योगदान शामिल था।
ये पत्थर करीब दसों वर्ष से तैयारी चल रही है। यहाँ पर खुले मैदान में रखने के कारण ये कुछ इसके रंग जो है बारिश के और कोहरा के नाते थोड़ा सांवले और काले हो गए थे। इसको कारीगर के द्वारा जो इसकी सफाई की जा रही है, सफाई करके यह पत्थर राम जन्मभूमि पे पुनः जा रहा है। मंदिर इमारत जो बन रही राम लला की जन्मभूमि, उसमें इंजीनियर द्वारा जो पत्थर की जरूरत है, जो आवश्यकता जिस पत्थर को जहाँ लगनी है, उस पत्थर को यहाँ से इन्वाइट करके मंगाया जा रहा है और वो गाड़ी पर लद करके यहाँ से जाता है। श्री राम जन्मभूमि पर इंजीनियर राम मंदिर के जो बना रहे हैं उनके द्वारा जहाँ लगना है वहाँ पर लग रहा है।
कारसेवकपुरम से कुछ दूरी पर ही यह कार्यशाला है। यह वही जगह है जहां पिछले 30 सालों से श्री राम मंदिर के लिए पत्थर तराशने का काम चल रहा था।
और सब राम मंदिर का जो भूमि पूजन वगैरह हो चुका है, अब प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है। इसलिए आपको ये कैमरे के माध्यम से यहाँ लेकर आए हैं कि आप राम मंदिर की तैयारी, जो मंदिर बनेगा, आप आएंगे अयोध्या में देखेंगे तो आपको पहले क्या हुआ वो दृश्य नहीं पता चल पाएगा। किसी चीज को जब गहराई से आप देखोगे तभी वो तीर्थ है ये। आप अपने संस्कृति को जाइए, अयोध्या में आप आए हैं, आप अयोध्या में आए हैं तो आप अपने पूर्वजों के सामने प्राचीन अयोध्या कैसी थी इसकी जानकारी जब आप करेंगे, इसके महत्व को समझेंगे, तब अयोध्या की आपको जानकारी मिलेगी। बिल्डिंग तो राजस्थान, गुजरात, दिल्ली, बॉम्बे में 60-60 तल्ले के बने हैं। सर उठा के ताकने से बिल्डिंग दिखाई देती कितनी ऊंची है। इसी प्रकार सर झुका करके राम मंदिर में जब नीचे ताकोगे तब पता चलेगा कि अयोध्या भूमि रक्त रंजित है। अयोध्या वो जमीन है जहां पर 27 राजा चक्रवर्ती भारत के यहाँ हो चुके हैं।
देश भर से हजारों लोग हर दिन कार्यशाला में सिर्फ पत्थरों को देखने के लिए आया करते थे। आज भी लोग पत्थरों को देखने आ रहे हैं।
प्राचीन काल की राम जन्मभूमि जब अयोध्या में ढा गया, भगवान के साथ गुप्त हो गया, तो इस प्रकार राजा विक्रमादित्य ने अयोध्या को बसाया। राजा विक्रमादित्य के 3-4 हजार वर्ष पुरानी अयोध्या जो थी वो लुप्त हो गई। बाद में इसको देश के राजा महाराजा लोग आके बनाए। इसी क्रम में ये पत्थर वहां सब लगेंगे,
हालांकि सदियों से विभिन्न राजाओं के द्वारा विभिन्न संरचनाओं का निर्माण किया गया था, लेकिन अतीत में इसे विदेशी आक्रमणकारियों द्वारा बार बार ध्वस्त किया जा चुका है।
इसलिए आपको यहाँ लाया गया है कि पहले मंदिर बनने से पहले क्या पोजीशन अयोध्या की थी, कैसे पत्थर कहाँ रखे थे, कैसे सफाई हो रही थी, कैसे तराशे गए। कारीगर लोग बहुत बारीकी से पुरानी संस्कृति, पुरानी छवि को दिखाते हुए मंदिर को बनाया जा रहा है। ऐसे ऐसे तमाम देवी देवताओं के उसमें चित्र घेरे जा रहे हैं ताकि मंदिर बनने के बाद भव्यता प्रदान करे। जय श्री राम। जय श्री राम। इस समय हम लोग आपको दर्शन करा रहे हैं सीता जी के राज्य महल का, जहां रामचंद्र जी शादी करके सीता जी को लेकर आए थे। अयोध्या में सीता महारानी का डोला पालकी उतरा, डोले से उतर के सीता माता रसोई घर में गई, भोजन बनाई। यहाँ पर राम रसोई भी चलता है। और मंदिर के सुंदरीकरण के लिए सब पत्थर तराश करके यहाँ नया लग रहा है। और ये ट्रस्ट के द्वारा यहाँ पर राम कथा रामायण भी होने जा रहा है। अंदर में जहाँ भगवान सीता माता का डोली उतरा राम जी का, ये बाहर से गेट का आप दर्शन करिए। सीता जी के राजमहल, बड़ा दरबार, अयोध्या का बड़ा स्थान, राम दरबार। जय श्री राम।
इस समय हम लोग कार सेवकपुरम में पहुँचे हैं, जहाँ पे पहले कार सेवा जो पत्थर कार्यशाला दिखाया था, वहाँ पर मंदिर के जो बहुत सारी ज़मीनें हैं, 70 एकड़ भूमि, वहाँ पे जो पत्थर के मंदिर बनेंगे, अन्य देवी देवताओं के मंदिर बनेंगे, वो खजुराहो का जो लाल पत्थर वहाँ आया उससे बनेंगे। अब जो राम के विग्रह बनेगी, जो मेन मंदिर जो राजस्थान के पत्थर मार्बल मकराना से जो भगवान का गर्भगृह बनेगा, उसके अंदर जो मूर्ति रखी जाएगी, उस मूर्ति को तराशा जा रहा है। जो 5 साल के रामलला की मूर्ति बनेगी वो इन पत्थरों से बनेगी। अब इसमें राजस्थान से पत्थर आए हुए हैं जो है, और नेपाल से आए हुए हैं, शालिग्रामशिलाएँ आई हुई हैं। इसी में से जो चयनित किया गया है पत्थर, उससे राम जी की प्रतिमा बनेगी जो वहाँ पर लगेगी। इस जगह का नाम है सूर्य कुंड। यहाँ पर बहुत बड़ा एक तालाब है जिसको सूर्य कुंड के नाम से जाना जाता है। बहुत अति प्राचीन जगह है ये। और हम लोग मंदिर के शिखर के पास खड़े हैं। मंदिर में भगवान का भोग चल रहा है। तब तक हम लोग थोड़ी इसकी हिस्ट्री के बारे में चर्चा कर लेते हैं। सूर्यकुंड मंदिर क्यों बोलते हैं? भगवान सूर्य इधर से गुजर रहे थे एक बार अपने रथ से, उनको बीच में रुकने की इच्छा हुई और वो यहाँ पर रुके और थकान महसूस हुआ, उस जगह पर वो रुके थे। उनका कुछ अंश जो है यहाँ पर गिरा, जो एक तालाब का रूप ले लिया और वो पानी इकट्ठा हो गया, वो एक तालाब के रूप में हो गया। सूर्य भगवान के यहाँ पर रुकने के कारण ही सूर्य नारायण का मंदिर यहाँ बनाया गया। इसके अंदर सूर्य भगवान का मूर्ति है। अयोध्या के अंदर और किसी मंदिर में जाएंगे आप, अयोध्या में घर घर में 7000 मंदिर बने हुए हैं, लेकिन सीताराम का मंदिर हर मूर्ति में भगवान का दर्शन मिलेगा। लेकिन अयोध्या में केवल एक ही जगह ऐसा है जहाँ सूर्य भगवान का मूर्ति है।
बाद में इस स्टेट के मालिक थे महाराजा ददुआ जी, ददुआ राजा करके अयोध्या में जो उनका स्थान बना हुआ है, घर बना हुआ है, उनका स्टेट था, उनके स्टेट में लगता था। इसलिए ददुआ जी को जब पता चला कि भगवान सूर्य यहाँ पर रुके थे तो उनको भगवान का दर्शन हुआ और वो यहाँ पर आकर के जब उसको अच्छा बनाने की कोशिश किए, उसी समय एक आकाशवाणी हुई कि ददुआ जी यहाँ पर जो आप खुदाई करके जो सूर्य भगवान के मंदिर को निर्माण करा रहे हैं या कुंड तालाब को अच्छा पोखरा का रूप देना चाहते हैं दर्शनार्थियों को दर्शन के लिए, यहाँ पे बहुत जल्दी ही जल निकलने वाला है। इसके पहले बहुत सारे यहाँ पर खजाना तिजोरी सामान निकलेंगे, आपको जितना ले जाना ले जाइए। इस प्रकार यहाँ के ददुआ राजा ने यहाँ से खोदते समय हीरा मोती सोना चांदी मणि माला तमाम प्रकार के आभूषण उनको मिले थे, जिससे वो वस्तु अपने अयोध्या स्टेट में ले गए और बहुत बहुत जगह मंदिर और कोठी का निर्माण कराए। उसी क्रम में इस मंदिर को चौड़ा और डेकोरेशन देकर खूब बढ़िया सुंदर नहाने लायक घाट का इसका रूप दे दिया। अब यहाँ साल में एक बार बहुत बड़े मेले लगते हैं। वैसे तो यहाँ रविवार को इतवार के दिन नहाने का, दर्शन करने का बहुत बड़ा महत्व है, क्योंकि सूर्य नारायण भगवान को रविवार का दर्शन बहुत बड़ा महत्व दिया गया है। यहाँ दर्शन करने से आँख की रोशनी किसी को कम है, उस रोशनी को ज़्यादा अपने आप ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है। किसी के शरीर में आँख का प्रॉब्लम है, वो दर्शन करने से आँख का बीमारी भी ठीक हो जाता है और यहाँ नहाने से सब कष्ट दूर होते हैं। ये बहुत प्राचीन दुर्लभ स्थल है, अयोध्या के इतिहास से जुड़ा हुआ है, परंपरा से। सूर्य नारायण भगवान का मंदिर पूरे अयोध्या में एक ही है और यहाँ पर रविवार को, हर रविवार को दर्शन करने लोग हजारों की तादाद में लोग आते हैं, दर्शन पूजन करते हैं। इसको भारत जो है सरकार, उत्तर प्रदेश के गवर्नमेंट माननीय मुख्यमंत्री जी ने, योगी जी ने डेवलपमेंट के लिए इसको टूरिज्म विभाग के जैसा दिया है, ताकि पर्यटक इसको आकर के अच्छे तरफ से इसको देख सकें। देखिए नदी के अंदर शाम को इसको डेकोरेशन लाइट सिस्टम कर दिया है, यात्री विश्राम कर सकते हैं, यात्री बैठ सकते हैं, बच्चे का लोग यहाँ मुंडन भी कराते हैं और जनेऊ धारण भी कराते हैं। ये सब पूजा पाठ के कार्यक्रम भी यहाँ चलते हैं, अनुष्ठान भी होते हैं। जब कभी आप अयोध्या आइए तो सूर्य कुंड भी देखिए और ये भी ऐतिहासिक जगह, यहाँ जरूर आइए। जय श्री राम। ओम प्रकाश पांडे, पुरोहित, अयोध्या।
आने वाले एपिसोड में हम आपको अयोध्या के समृद्ध इतिहास में और भी गहराइयों में लेकर जाएंगे और भगवान श्री राम की ऐतिहासिक महत्वपूर्ण कहानी को और भी विस्तार से साझा करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी और ऐतिहासिक कहानियों और रोमांचक एपिसोड्स के लिए। तब तक के लिए जय श्री राम।